भरतपुर में छात्रों पर जमकर बरसी पुलिस की लाठियां महराजा सूरज मल विश्वे द्याले में छात्रों पर लाठी चार्ज बढ़ाई गई फीज का विरोध करने पहुंचे थे एबी वीपी के छात्र विरोध कर रहे कई छात्रों को पुलिस ने हिरासत में लिया छात्रों ने विश्वे द्याले परशासन के खिलाफ जमकर नारे बाजी की क्या कि विश्वेत के लिए आए थे लांते विश्वे प्लोश ने पार फीपीध की लिए भी लाठी चार्ज तो वांपर रह्म्लां पिकोंशिश के तो बहुत शांची से रिक्वेस्ट कर रहे थी उन पर भी हम लगने कोछी दी तो हमारा अधिकार है कि हम बीसी से मिल सकने हैं जाके हम अगर हमें कोई समस्चा है पर हमें नहीं जाने दिया गया और हमें भगा दिया गया अट्लिस महां से की आप चाहिए यहां से इस साल नहीं हर साल होता हुआ रहा है इस टाइम लोग फितनी साल जीते थे उस टाइम भी बीए में ये परिख्यानी आई थी कि वहां के सबरे साथ जो बीए में फेल कर दिया है आपको कुन सा पता ही दी मारा आपका अपका एवीप में महां से चाहिए और यहां से पर जब परिख्यानी आया है रमिष्ट चंडराजी कोंग्रेस के सरच्चर में तब से लेकर आज तक भिध्यारतियों के अईत्में ही कुलपती ने काम किया है डेली फीच प्रद्धी को बढ़ाने लेकर नई नई फर्मान कुलपती के द्वारा जारी किये जाते हैं कॉंग्रेस की जो प्रष्ट सरकार है यहां छे मंत्री है और एक बढ़ाय के वह केवल लूट मार का काम कर रहें ऐसे बीची को लाया गया है हम वी एस्टी के जो पच्छा परणामों गोटाइल हुए तो उसको लेकर और युनिश्टी ने भी एक भर्मान जारी किया था कि 70% प्रदी की क जारी परच्छा एक्जाम को लेकर इसका सीथा सीथा प्रवाब गरीब चात्रों पढ़ना है भारतियंता पार्टी की देन है कि आज हमारे भारतपुर में और कुमेर में ब्रजी उनिवसिटी बनकर खड़ी है इसमें वी सी साफ द्वारा लगातार चात्रों के हितों को ध प्रताड़े थे हैं और उसके खलाफ उन्होंने आज अपनी आवाज उठाई तो उसको कॉंग्रेस सरकार द्वारा दवाने का काम पुलिस प्रसाशन द्वारा उन बच्चों के उपर लाठी चार्ज कराकर और उन बच्चों को अरेस्ट कराकर काम करने का काम इस सरकार द् और ये जो हमारे युवास साथ ही हैं जो हमारे स्टूडेंट हैं उनके साथ इस तरह का लाथी चार्ज और इस तरह के बरवर्ता पूर्वक उनके साथ बरताव किया जा रहा है यह मैं समझता हूं कि कॉंग्रेस के ताबूत में आखरी की लोगी झाल झाल